नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Dr.MADHVI Vlogs में। दोस्तों, आज मैं आपको तुलसी जी से रिलेटेड एक कथा सुनाने जा रही हूँ, जो जिसका वर्णन हमारे देवी भागवत पुराण में किया गया है। इसके अनुसार बताया गया है कि एक बार शिव जी ने अपने तेज को समुद्र में फेंक दिया था, जिससे एक महातेजस्वी बालक का जन्म हुआ। यह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से बड़ा पराक्रमी दैत्य बना। इसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी था। दैत्यराज कालनेमी की कन्या वृंदा का विवाह जालंधर से हुआ। जालंधर महाराक्षस था। अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लक्ष्मी को पाने की कामना से युद्ध किया, परंतु समुद्र मंथन से उत्पन्न होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्वीकार किया। वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लालसा से कैलाश पर्वत पर गया। भगवान देवाधिदेव शिव का ही रूप धरकर वह माता पार्वती के समीप गया, परंतु माँ ने उसे अपने योग बल से तुरंत पहचान लिया और वहां से अंतर्ध्यान हो गई। देवी पार्वती ने क्रुद्ध होकर सारा वृतांत भगवान विष्णु को सुनाया। जालंधर की पत्नी वृंदा अत्यंत पतिव्रता थी, जो कि जिसके पतिव्रत धर्म की शक्ति से जालंधर ना तो मारा ही जा रहा था और ना ही पराजित हो रहा था। इसलिए जालंधर का नाश करने के लिए वृंदा के पति व्रत धर्म को भंग करना बड़ा जरूरी था। इसी कारण भगवान विष्णु ने ऋषि का भेष धारण कर वन में जाकर जाकर वहाँ वृंदा जाकर देखा, वहाँ वृंदा अकेली भ्रमण कर रही थी। भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे, जिन्हें देखकर वृंदा भयभीत हो गई। वृंदा ने ऋषि के सा वृंदा के सामने ऋषि ने उन राक्षसों को भस्म कर दिया। उनकी शक्ति देखकर वृंदा ने कैलाश पर्वत पर महादेव के साथ युद्ध कर रहे अपने पति जालंधर से के बारे में पूछा। ऋषि ने अपने माया जाल से दो बानर प्रकट किए। एक बानर के हाथ में जालंधर का सिर था तथा दूसरे के हाथ में धड़। अपने पति की यह दशा देखकर वृंदा मूर्छित होकर गिर पड़ी। होश में आने पर उसने ऋषि रूपी भगवान से विनती की कि वह उनके पति को जीवित कर दे। भगवान ने अपनी माया से पुनः जालंधर का सिर धड़ से जोड़ दिया, परंतु स्वयं ही उस शरीर में प्रवेश कर गए। वृंदा को इस छल का जरा भी आभास नहीं था। जालंधर बने भगवान के साथ वृंदा पतिव्रता का व्यवहार करने लगी, जिससे उसका सतीत्व भंग हो गया। ऐसा होते ही वृंदा का पति जालंधर युद्ध में हार गया।
इस सारी लीला का जब वृंदा को पता चला तो उसने क्रुद्ध होकर भगवान विष्णु को शिला होने का श्राप दे दिया। स्वयं सती हो गई। जहाँ वृंदा भस्म हुई, वहाँ तुलसी का पौधा होगा। भगवान विष्णु ने वृंदा से कहा, हे वृंदा, तुम अपने सतीत्व के कारण मुझे लक्ष्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो। अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी। जो मनुष्य में भी, जो भी मनुष्य मेरे शालिग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा, उसे इस लोक और परलोक में विपुल यश प्राप्त होगा। जिस घर में तुलसी होती है, वहाँ यम के दूत भी असमय नहीं जा सकते। गंगा व नर्मदा के जल से स्नान तथा तुलसी का पूजन बराबर माना जाता है। चाहे मनुष्य कितना भी पापी क्यों ना हो, मृत्यु के समय उसके प्राण मंजरी रहित तुलसी और गंगा जल मुख में रखकर निकल जाते हैं तो वह पापों से मुक्त होकर वैकुंठ धाम को चला जाता है। जो मनुष्य तुलसी व आंवले की छाया में अपने पितरों का श्राद्ध करता है, उसके पितृ मोक्ष को प्राप्त हो जाते हैं। देवी सती वृंदा का मंदिर जालंधर के जलंधर के मोहल्ला कोट किशन चंद में स्थित है। कथा अनुसार इस स्थान पर एक प्राचीन गुफा थी जो सीधे हरिद्वार में जा, तक जाती थी। मान्यता अनुसार कहते हैं कि अगर कोई चालीस दिन तक सती वृंदा देवी जी के मंदिर में पूजा करे तो उसकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाती हैं। जय माँ तुलसी, जय माँ वृंदा, जय माता की। दोस्तों, फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना प्यार इसी प्रकार बनाए रखें। धन्यवाद। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।